तो चलिए देखते है question number 36 का first part क्या है check the injectivity and subjectivity तो ठीक है हमें बताना है कि one one होगा या नहीं या on two होगा या नहीं ठीक है तो अपना range दे रखा अपना domain दे रखा natural number और co domain भी दे रखा है natural number ठीक है और function दे रखा है fx is equals to 3x तो चलो पहले injective के लिए check कर लेते हैं injective का मतलब आप लोगको पता होगा on two नहीं one one होता है ठीक है one one injective और one one सेम मुटी है तो अगर मैं fx1 is equals to fx2 रखता हूँ और अगर मेरा x1 equals to x2 आ जाए तो वो मेरा one one होगा तो put करते हैं fx क्या है 3x तो यहां क्या हो जाएगा 3x1 is equals to 3x2 देखो 3 से 3 कट गया अपना क्या आगे x1 equals to x2 यही हमको चाहिए था it means यह injective है ठीक है injective है और अगर बात करें surjective surjective मतलब की on two तो on two के लिए देखते हैं तो पहले बताओ अपना fx क्या है fx है अपना 3x 3x का और अपने को इसका code domain क्या दे रखा है अपना code domain है all natural number तो natural number क्या होते हैं बताओ बस अपको one two three till infinity ठीक है अगर बात अगर एक बात बताओ कि अगर तुमको अगर 3x का range लिखना और सिर्फ x यहगा natural number put कर सकते हैं तो क्या बनेगा सबसे पहले सबसे चोटा one put करके लिखते हैं क्या बनेगा आएगा three फिर उसका two रखोगे तो क्या रखोगे six फिर क्या रखोगे nine तो कभी भी इसमें one नहीं आएगा two नहीं आएगा four नहीं आएगा five नहीं आएगा लेकिन इसके codomain में तो यह सब include है तो it means codomain is not equals to range hence यह अपना onto नहीं होगा it means subjective नहीं होगा